Welcome students to your online class. Today we are going to study English Reader. Chapter number 1. Almighty God. Almighty means सर्फशक्तिमान and God means परमेश्वर. Almighty God याने सर्फशक्तिमान परमेश्वर. All things bright and beautiful. जो सभी चीजे हैं वो क्या हैं? चमकदार है और बहुत ही सुन्दर है. All creatures big और small. जो सभी प्राणी हैं वो क्या? छोटे और बड़े. All things wise and wonderful. जो सभी चीजे हैं वो क्या है? बहुत ही अच्छी और बहुत ही आश्चर जनक है. The Lord God made them all. ये सभी चीजों को किसने बनाया है? हमारे परमेश्वर ने इश्वर ने उसे बनाया है. The cold wind in the winter. याने जो cold wind याने थंडी हवा है जो थंड के समय चलती है. The pleasant summer sun. और जो summer में याने गर्मी में सूरज निकलता है. सुकद सूरज है. The ripe fruit in the garden. याने पके हुए फल जो garden में है. He made them for everyone. ये सभी चीजें परमेश्वर ने किसके लिए बनाई है? सभी के लिए. He gave us eyes to see them. क्या दिया है उन्होंने हमें? He gave us. हमें क्या दिया है? आखे दी हैं. इन सभी चीजों को देखने के लिए. And lips that we might tell. और किस लिए? Lips किस लिए दिये? ताकि हम बोल सकें. How great is God Almighty? देखो हमारा इश्वर कितना अच्छा है? किता महान है? Who has made all things well? जिसने सभी चीजों को कितने अच्छे से बनाया है? Thank you children.